Hello everyone, welcome to DC Teachers Academy. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सीटेट के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। जो भी बच्चे सीटेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका एग्ज़ाम इस बार ऑनलाइन ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जो कि अभी तक ऑफलाइन हुआ करता था। तो किन किन समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है और कैसे उसका सॉल्यूशन निकलेगा, मैं आज इन सब चीज़ों का सॉल्यूशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आई होप कि सभी ने अपना एग्ज़ाम सेंटर देख लिया होगा। और जैसा कि आप सभी को पता है कि एग्ज़ाम जो है आपका सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस से तेरह एक दो हज़ार तेईस तक होगा इसका एग्ज़ाम। मोस्टली आप ये मान के चल सकते हो लगभग अट्ठाईस दिन तक ये आपका एग्ज़ाम होने वाला है। और इन 28 दिनों में जो है आपका हर एक दिन पेपर जो है एक नया पेपर आपको मिलेगा। अब मैं बताऊंगा कि आपको किन-किन चैलेंजेस को सामना यहाँ पे करना पड़ सकता है। देखो, सबसे पहली समस्या जो आप लोगों के द्वारा ये आ रही है मेरे सामने कि सर हमने कभी भी ONLINE EXAM नहीं दिया है, तो हम इसको फेस कैसे करें, किस तरीके से एग्ज़ाम होगा। तो मैं आपको आज एक डेमो दिखाने वाला हूँ। उस डेमो के थ्रू आप एक बार घर पे एक डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लेना कि किस तरीके से आपको क्वेश्चंस को ATTEMPT करना है, कैसे क्वेश्चन को सबमिट करना है, कैसे ऑप्शन को चूज करना है, कौन सा सेक्शन आप पहले करना चाहते हो तो उसको आप किस तरीके से पहले ATTEMPT करो। तो ये सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मैक्सिमम इस वीडियो को सभी जितने भी स्टडी ग्रुप्स हैं उसमें शेयर करिए, जिससे कि मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके, क्योंकि आ, कई सारे हमारे भाई बहन ऐसे होंगे जो पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको एक लैपटॉप लेना है, ठीक है। हालांकि मोबाइल पे ये प्रैक्टिस नहीं हो सकती, तो सभी लोग क्या करोगे, डेस्कटॉप में अपने गूगल की एक वेबसाइट खोल लोगे, ठीक है। गूगल तो ऑलरेडी एक डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र होता ही है। तो यहाँ पे आप सर्च करोगे सी टेट मॉक टेस्ट, ठीक है। सी टेट मॉक टेस्ट आप यहाँ पे टाइप कर दोगे और इस पर क्लिक करोगे, ठीक। तो आपके सामने इस तरीके से आपका इंटरफेस खुल जाएगा। तो ये आपके यहाँ इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये आपका इंटरफेस खुला, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो बायजूस वाला है, पहले जो वेबसाइट आएगी बायजूस की आएगी, वहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपका यहाँ पर एक नीचे यहाँ पर फ्री का मॉक टेस्ट दिया हुआ है। देखो यहाँ पर, हालांकि ये जो मॉक टेस्ट यहाँ पर है ये आपके क्या है, यहाँ पे आप देख रहे होगे ये आपको परचेज करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक फ्री का मॉक टेस्ट दिया हुआ है, तो इस मॉक टेस्ट को आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो इसको ट्राई करेंगे, यहाँ पे आप स्टार्ट नाउ में क्लिक कर लोगे। स्टार्ट नाउ के बाद में आपका ये नंबर मांगेगा, ठीक है। नंबर मांगेगा तो आप यहाँ पर अपना नंबर डाल करके रजिस्टर कर लोगे। तो यहाँ पर मैं अपना नंबर सबमिट कर देता हूँ। नंबर सबमिट हो गया, ठीक है। उसके बाद में कंटिन्यू करोगे।
ठीक, कंटिन्यू करने के बाद में आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल दोगे। तो यहाँ पर मैं आप क्या करता हूँ, ओटीपी अपना डाल देता हूँ। तो यहाँ पर, यहाँ पर मैंने ओटीपी डाल दिया है और ओटीपी डालते ही आपका इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो पेपर है ये स्पेशली किसके लिए है, ये है आपका, इसमें जो पेपर फर्स्ट दिया गया है वो आपका है हिंदी और पेपर सेकंड है संस्कृत। देखो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ एक बार, देखो यहाँ पे दिख रहा है सीटेट पेपर, सीटेट 2021 paper first Hindi and Sanskrit का दिख रहा होगा यहाँ पे। तो यहाँ पर आप इन इंस्ट्रक्शन को पढ़ सकते हो। यहाँ पे ये बिल्कुल सेम आपका इंस्ट्रक्शन वहां पे खुलेंगे आपके कंप्यूटर पे, ठीक है। तो यहाँ पर इन सब इंस्ट्रक्शन को एक बार आप पढ़ लोगे और इन सब इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के बाद में, हालांकि यहाँ पे जो है मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसका मीनिंग क्या है। देखो यहाँ पर ये जो कलर दिए हुए हैं, देखो यहाँ पर एक इस तरीके का आपको दिख रहा होगा वन, वन पर जो कलर है वो बहुत वैसा है, ग्रे टाइप का कलर है। तो you have not visited the question yet, मतलब यहाँ पर ये दिखाएगा अगर ग्रे कलर है किसी भी नंबर पे तो ये शो करेगा कि आपने अभी तक क्वेश्चन को ATTEMPT नहीं किया, आपने देखा भी नहीं है, ठीक है। और तीन पे ये दिखाएगा you have not answered the question, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिखाएगा कि you have not answered the question, मतलब आपने अगर क्वेश्चन आंसर नहीं किया है तो आपका बिल्कुल व्हाइट दिखाएगा, ठीक है। अगर आपने क्वेश्चन को आंसर कर दिया है तो आपका क्या दिखाएगा, ब्लू दिखाएगा, ठीक है। और अगर आपने you have not answered the question but have marked the question for review, आपको ये लगता है कि आपने कोई क्वेश्चन पढ़ा और आपको नहीं आ रहा है, आपको ये लगता है कि मैं इसको बाद में देखूंगा, तो आप इसको मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो। जब मार्क फॉर रिव्यू करोगे तो इस तरीके का आपको साइन बना हुआ आ जाएगा, जो सेवन पे आपको दिख रहा होगा येलो वाला, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। और या अगर आपने इसको आंसर कर दिया और मार्क फॉर रिव्यू कर दिया तो आपका ब्लू बन के आएगा, ब्लू के ऊपर आपका इस तरीके का बन के आ जाएगा एक। देखो यहाँ पे जो येलो येलो दिख रहा है ना, नाइन के ऊपर देखो येलो दिख रहा है, तो इसका मतलब यह है ब्लू इंडिकेट कर रहा है कि आपने ATTEMPT कर लिया है, और येलो दिख रहा है कि आपने रिव्यू के लिए भी इसको रखा है। मतलब कभी कभी होता है ना कि हम आंसर क्लिक कर देते हैं लेकिन बाद में सोचते हैं जब हमारे पास टाइम बचेगा तो हम एक बार और देख लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको देखना है और आपकी जो टाइम होगा वो आपके बगल में यहाँ पे चलेगा। मैं अभी आपको आगे दिखाने वाला हूँ, सब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल हम इन सबको देखते हुए आगे बढ़ जाते हैं, कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके का पेपर आपके सामने खुलेगा। चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी तीस नंबर की आएगी, तीस क्वेश्चन होंगे, ये सब आपको पता ही होगा, ठीक है।
और कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो ये तो सभी आपको पता ही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चूज लैंग्वेज यहाँ लिख रहा है इंग्लिश, तो इंग्लिश की जगह पे आप चाहो तो इंग्लिश में पेपर ATTEMPT करना चाह रहे हो तो इंग्लिश में कर सकते हो, अगर हिंदी में करना चाह रहे हो तो यहाँ पर एक बार आप हिंदी कर लोगे, ठीक है। हिंदी करने के बाद में आप यहाँ पे जो है या ब्लू टिक आपको दिख रहा है नीचे, हिंदी के नीचे ब्लू टिक दिख रहा है, तो ये ब्लू टिक होना चाहिए। आगे हम बढ़ते हैं, I am ready to begin कर देते हैं क्लिक, तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन आ जाएगा। ये क्वेश्चन देखो यहाँ पे आपको पांच सेक्शन दिख रहे होंगे। देखो एक सेक्शन तो ये दिख रहा है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी का, ऊपर देखिए यहाँ पर, ठीक है। एक दिखेगा मैथ का, देखो ये रेड हो गया मैथ। फिर है एनवायरमेंटल स्टडीज का, ठीक है, रेड हो गया। फिर हिंदी लैंग्वेज फर्स्ट का, और आपने अगर सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश लिए तो आपको यहाँ पे इंग्लिश दिखेगा, अगर आपने सेकंड लैंग्वेज संस्कृत लिए तो यहाँ पे आपको संस्कृत दिखेगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आपके पांच सेक्शन है। आप जरूरी नहीं है, देखो आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन आएगा वो आपका चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी का आएगा। आपको लगता है कि आप इस सेक्शन को बाद में करना चाह रहे हो, तो आप अगर पहले मैथ को ATTEMPT करना चाह रहे हो तो आप पहले मैथ भी ATTEMPT कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप शुरुआत से ही उस क्वेश्चन को करो, ठीक है। अगर आप पहले ईवीएस करना चाह रहे हो तो पहले आप ईवीएस कर सकते हो, अगर आप हिंदी ATTEMPT करना चाह रहे हो तो पहले आप हिंदी ATTEMPT कर सकते हो, और अगर आप संस्कृत ATTEMPT करना चाह रहे हो तो पहले आप संस्कृत ATTEMPT कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल मैं आ जाता हूं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी पे, ठीक। तो ये आपके सामने इस तरीके से खुलेगा। जैसे यहां पर आपको दिख रहा होगा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है किस चरण में बच्चे समकक्ष समूह के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं, ठीक है। तो आपको चार ऑप्शन दिख रहे हैं, किशोरावस्था, वयस्कता, बाल्यावस्था या पार्श्व बाल्यावस्था, ठीक है। इस तरीके से आपको ऑप्शन दिख सकता है। हो सकता है कि यहां पर आपका वन टू थ्री फोर करके लिख के भी आ जाए, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर करके नहीं लिख के आ रहा है, लेकिन आपको एग्जाम में लिख के आ सकता है, तो आपको घबराना नहीं है। जो भी राइट ऑप्शन आपको दिखे, जैसे यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जैसे किशोरावस्था है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, किशोरावस्था पे क्लिक कर दोगे, तो क्लिक कर दोगे किशोरावस्था पे, देखो यहाँ पे कैसा हो गया, ये ब्लू हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया आपका, ब्लू हो गया। ब्लू होने के बाद में यहां पर देखो, यहां पर ये चीज है, एक तो है क्लियर रिस्पॉन्स, एक दिख रहा है mark for review and next, और एक दिख रहा है सेव एंड नेक्स्ट, दिख रहा है आपको, ठीक है। तो अगर आपको सबसे पहले हम बात करेंगे क्लियर रिस्पॉन्स की, आपको लगता है कि ये इसका क्वेश्चन गलत हो गया है, इसका आंसर गलत हो गया है, तो आप क्या करोगे, क्लियर रिस्पॉन्स कर दोगे, तो यहाँ से ये ऑप्शन हट जाएगा, ठीक है। ये फायदा है ऑनलाइन में, अगर आपने एक बार टिक कर दिया तो उसको आप दोबारा हटा सकते हो, ठीक है। तो आपने किशोरावस्था टिक किया था, ठीक है, अगर आपको इसको हटाना है तो आप यहाँ पे क्लियर रिस्पॉन्स पे क्लिक कर दोगे तो ये हट गया, ठीक। अब आगे आ जाओ, आगे लिख रहा है कि जैसे मान लो मैंने अभी यहाँ पे क्लिक कर देता हूं ऑप्शन ए पे, अगला है mark for review and next, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको ये लग रहा है कि ये क्वेश्चन आपको डाउट में है और आपको ये लग रहा है कि मुझे ये क्वेश्चन बाद में देखूंगा अगर टाइम बच जाता है मेरे पास तब, तो आप क्या कर सकते हो, मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मार्क फॉर रिव्यू कर दिया, तो आप मार्क फॉर रिव्यू आपने कर दिया क्वेश्चन नंबर वन को, तो यहां पर देखो यहाँ पर आप देखो क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर आपका एक, ये तो ब्लू हो गया, मतलब आपने इस क्वेश्चन को ATTEMPT कर लिया और ब्लू के ऊपर येलो दिख रहा होगा। देखो क्वेश्चन आप अपने राइट में देखो, वन, वन पहले ब्लू नहीं था लेकिन अब ब्लू हो गया। देखो मैं बता रहा हूं, अब जैसे मान के चलो क्वेश्चन नंबर वन पे आ जाओ, वन पे आप यहाँ पे क्लियर रिस्पॉन्स कर दो, तो यहाँ पे देख लो आप, यहाँ पे ब्लू हट गया। अगर यहाँ पे टिक कर दोगे तो यहाँ पर फिर मार्क फॉर रिव्यू नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे ब्लू आ जाएगा, ब्लू के ऊपर क्या आ जाएगा, येलो आ जाएगा। तो ब्लू ये इंडिकेट कर रहा है कि आपने क्वेश्चन को ATTEMPT कर लिया है और यहाँ पे येलो ये इंडिकेट कर रहा है कि आप इस क्वेश्चन को बाद में देखना चाह रहे हो। ठीक है, समझ में आया? और यहां से आप कर दोगे सेव एंड नेक्स्ट। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाओगे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? मूल्यांकन अभ्यासों का उद्देश्य होना चाहिए छात्रों की जरूरतों और आवश्यकताओं की पहचान करना, पुस्तक पुरस्कार वितरण के लिए उच्च प्राप्तकर्ताओं की पहचान करना, छात्रों का अंकित, छात्रों का अंकित लगाना या क्षमता आधारित समूहों के लिए छात्रों का अलगाव करना। तो मूल्यांकनों, मूल्यांकन अभ्यासों का उद्देश्य क्या होना चाहिए? छात्रों की जरूरतों और आवश्यकताओं की पहचान करना। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए क्लिक कर दो। तो यहाँ पे आपने ऑप्शन नंबर ए क्लिक कर दिया। ठीक, अब यहां पर मैंने देखो क्लियर रिस्पॉन्स का मतलब यहाँ पे क्लियर रिस्पॉन्स हट गया, आप हटा सकते हो, क्लिक कर दो। मार्क फॉर रिव्यू कर दोगे तो आपके यहाँ पे येलो बन के आ जाएगा। अगर आपको हंड्रेड परसेंट इसका आंसर पता है तो आप मार्क फॉर रिव्यू ना करिए, आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करिए। तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दो, तो इसका मतलब आपने क्वेश्चन नंबर दो का जवाब दे दिया। क्वेश्चन नंबर कौन सा आ गया? थ्री आ गया। क्वेश्चन नंबर दो का जवाब आपने क्या दिया है आपको चेक करना है, तो आप दोबारा से क्वेश्चन दो पर ही आके क्लिक कर दो, दो पर जाकर क्या कर दोगे, क्लिक कर दोगे। तो दो पर जाकर के आपने क्या कर दिया, क्लिक कर दिया। ठीक है, समझ में आया? तो यहाँ पर आप डायरेक्टली दो पे जाकर के आपने आंसर चेक कर लिया कि आपने ऑप्शन नंबर ए लगाया है और यहाँ पे आपने सेव एंड नेक्स्ट भी कर दिया है। ठीक है, अब आपको ऑप्शन नंबर थ्री का जवाब देना है, तो आप सेव एंड नेक्स्ट कर दोगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे आ जाएगा कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन एक शिक्षक को यह समझने में मदद करता है कि शिक्षण कैसे हो सकता है। तो शिक्षण यहाँ पे बात की जा रही है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की। तो अवलोकन किया हुआ, रिकॉर्डेड, संशोधित या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे मान के चलिए जैसे यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही है और आपको हंड्रेड परसेंट पता है, तो आप यहाँ पे डी करोगे, सेव एंड नेक्स्ट जरूर कर दोगे क्योंकि आपको सेव भी करना है, तो सेव एंड नेक्स्ट कर दिया। तो आप क्वेश्चन नंबर चार पे आ गए अब। ठीक है, अब जैसे मान लो आपने ये ATTEMPT नहीं किया, जैसे ये है, ये है निम्नलिखित में से कौन सी बाल केंद्रित दृष्टिकोण की विशेषता नहीं है। आपको इसका ऑप्शन आंसर नहीं आ रहा है और आप इसको बाद में ATTEMPT करना चाह रहे हैं, तो केवल सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये दिख रहा है आपको कि क्वेश्चन नंबर फोर पर एक जो है येलो कलर का मार्क लग के आ गया। इसका मतलब यह है कि यहाँ आइए आपको क्वेश्चन बाद में देखना है, आपको जब टाइम बचता है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर पांच पे आ जाओ। प्रगतिशील शिक्षा की विशेषताएं हैं, ये लोकतांत्रिक पद्धति पर आधारित है, रटन पद अधिगम को खत्म करती करती है, समूह अधिगम पर जोर देती है, बाल केंद्रित शिक्षा पर आधारित है। तो जैसे मान लो इसका ऑप्शन नंबर फोर है, आपको पता है हंड्रेड परसेंट कंफर्म कंफर्म तो सेवन नेक्स्ट कर दो। दो क्वेश्चन जो आपने सेवन नेक्स्ट कर दिया है, यानी जो आपको का आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो वो ब्लू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्लू हो जाएगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। तो आपके सारे आंसर ब्लू होने चाहिए, सारे आंसर कैसे होने चाहिए? ब्लू होने चाहिए। तो यहाँ पे ब्लू हो रहा है, हो सकता है कि आपका ग्रीन भी हो, ठीक है, आपका ग्रीन हो सकता है, क्योंकि देखो अभी सीटेट का क्या इंटरफेस आएगा वो अभी कुछ नहीं पता है कि क्या इंटरफेस आने वाला है। लेकिन हाँ एक चीज ध्यान रखना, मोस्टली जो कलर होता है वो ब्लू होता है या ग्रीन होता है, ठीक है। तो यहां पर आपका जो आपने आंसर कर दिया है उसका इंडिकेशन यहां पर ब्लू कलर है। जिस जो क्वेश्चन पे आपका ब्लू कलर हो गया है वो आपका ये इंडिकेट कर रहा है कि आपने वो क्वेश्चन ATTEMPT कर लिया है। हो सकता है कि आपके एग्जाम में ग्रीन कलर भी दे दे, क्योंकि कहीं कहीं पे ग्रीन कलर भी दे देता है, तो ग्रीन कलर भी ये इंडिकेशन होता है कि आपने क्वेश्चन ATTEMPT कर लिया है। और यहां पर व्हाइट कलर क्या इंडिकेशन है? व्हाइट जैसे मान लो आपने ये क्वेश्चन, आपको इसका आंसर नहीं आ रहा है, तो आपने यहां कर दिया सेवन नेक्स्ट, तो सेवन नेक्स्ट पे आप क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए। आप यहाँ पे सिक्स सिक्स पे कोई कलर आया? सिक्स पे कोई कलर नहीं आया है, तो इसका मतलब यह है कि आपने ये क्वेश्चन छोड़ दिया है। आपने क्या किया है? ये क्वेश्चन छोड़ दिया है, ठीक है। सेवन पे आ गए, तो मान के चलो कि आपका सेवन पे सेवन भी आपको नहीं आया, तो आपने क्या कर दिया? सेवन नेक्स्ट कर दिया, तो सेवन भी देखो कैसा कलर हो गया, सेवन का भी कलर कैसा हो गया आपका, आ, कैसा हो गया है? व्हाइट हो गया है, ठीक है। जो आप अगर ATTEMPT नहीं कर रहे हो तो उसका कलर कैसा हो जा रहा है? व्हाइट हो जा रहा है। जैसे ये मान के चलो जन्म से लेकर किशोरावस्था तक के बच्चों में विकास की अवस्था है, तो विकास की अवस्था कैसी होती है? तो पहले संवेदिक होती है, फिर मूर्त होती है, फिर अमूर्त होती है। तो यहां पर आप कर सकते हो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सी कर दिया, फिर आपने सेवन नेक्स्ट किया तो सेवन नेक्स्ट कर दो। तो अब यहां पर देखो आप, आपने क्वेश्चन नंबर एट को ATTEMPT किया तो एट क्या हो गया? ब्लू हो गया। जिसको ATTEMPT करोगे वो ब्लू हो जाएगा, और जिसको ATTEMPT नहीं किया है, सिक्स सेवन को ATTEMPT नहीं किया है, तो वो आपका व्हाइट है। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि जिसको आप ATTEMPT नहीं करोगे उसका कलर कैसा होगा? व्हाइट होगा। जिसका ATTEMPT करोगे वो ब्लू हो जाएगा। समझ में आया? ठीक है। और जिसको आपने बिल्कुल देखा नहीं है तो उनका देखो ग्रे आ रहा है। अभी इनको आपने देखा ही नहीं है, आपने विजिट ही नहीं किया, तो उनका क्या बन के आ रहा है? ग्रे बन करके आ रहा है। तो यहाँ पर आप ये देख रहे हो कि ये चीज जो है, ये यहाँ पर आपके राइट साइड में आपकी कितनी चीजें दिख रही हैं, आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे तीस क्वेश्चन। तो अगर आप डायरेक्टली डायरेक्टली अगर कोई भी क्वेश्चन करना चाह रहे हो, जैसे मान के चलिए आपने क्वेश्चन नंबर सिक्स छोड़ दिया है, आप इसको डायरेक्टली करना चाह रहे हो, तो आप क्या करो, डायरेक्टली सिक्स पे आकर के क्लिक कर दोगे, आपको सारा, आपको वो क्वेश्चन दिख जाएगा। अगर आपको ये लग रहा है कि मुझे पहला क्वेश्चन देखना है कि इस, ये मैंने इसका आंसर क्या लगाया, तो पहले पे क्लिक कर दिया तो पहला दिख जाएगा। आपको आठवां देखना है, आठवें पे क्लिक कर दिया, चौथा देखना है, चौथे पे क्लिक कर दिया। तो इस तरीके से आपको सारा पेपर क्या करना है, ATTEMPT करना है, ठीक है। और जैसे मान लो अब यहाँ पे हमने सीडीपी के तीसों क्वेश्चन कर दिए फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो ये तीसों क्वेश्चन जो है होंगे ना, ये इनका कलर जो हो जाएगा वो आपका ब्लू हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे इसको पूरे हो गए, फिर हम आगे आए मैथमेटिक्स पे। मैथमेटिक्स पे हम आए तो मैथमेटिक्स में आप देख रहे हो कि यहाँ पर आपके फिर से तीस क्वेश्चन आ गए, इकतीस से लेकर साठ तक आ गए, फिर से तीस क्वेश्चन आ गए, ठीक है। तो इन तीस क्वेश्चन को जैसे मान लो आप इसको ATTEMPT कर रहे हो, तो किस विधि में छात्रों को प्रत्यक्ष अनुभव के माध्यम के तथ्यों से परिचित होने का अवसर मिलता है, तो यहाँ पर प्रत्यक्ष अनुभव प्रयोगशाला विधि। तो यहाँ पर क्या आपने ऑप्शन लगाया, प्रयोगशाला विधि। जैसे ही इस पे लगाया तो यहाँ पर आप कर लोगे सेव एंड नेक्स्ट, तो ये क्या हो गया, ब्लू हो गया। ब्लू का मतलब आपने क्वेश्चन ATTEMPT कर लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारे क्वेश्चन ATTEMPT करने हैं, यानी साठ तक इसको ATTEMPT करना है, तभी आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा अब हम आगे आ जाते हैं, यहाँ पर हमने ऐसे ईवीएस को ATTEMPT कर लेंगे। ईवीएस में भी देखो इकसठ से लेकर कहाँ तक क्वेश्चन आ गए, नाइन्टी तक आ गए। हिंदी फर्स्ट ATTEMPT कर लेंगे तो हिंदी फर्स्ट में देखो नाइन्टी वन से लेकर वन ट्वेंटी तक आ गए। संस्कृत भी हम यहाँ पर ATTEMPT कर लेंगे तो यहाँ पे देखो वन ट्वेंटी वन से लेकर वन फिफ्टी तक यहाँ पर क्वेश्चन आ गए। तो इस तरीके से सारे क्वेश्चन को ATTEMPT करोगे। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर जब आप सारे ATTEMPT कर लोगे तो यहाँ पर एक बटन आ रहा है इंस्ट्रक्शन लिस्ट व्यू। तो लिस्ट व्यू यहाँ पर करना चाहते हो तो लिस्ट व्यू पे क्लिक करो, लिस्ट व्यू पे क्लिक करोगे, ठीक है। तो लिस्ट व्यू का मतलब यह है कि आपको 121 का जो क्वेश्चन है वो आपको दिखा देगा किस तरीके से, आपको क्वेश्चन नंबर दिखा देगा कि मूसका कुता निर्गच्छन्ति स्म, तो इस तरीके से दिखा रहा है। यानी ये वाला जो क्वेश्चन है आपको बड़ा वाला क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहा है जो, वो यहाँ पे शॉर्ट में दिखा दिया, यहाँ पर राइट साइड में देखिए आप, ठीक है। तो लिस्ट व्यू कर सकते हो, ग्रिड व्यू कर सकते हो। तो यहाँ पर आप कोशिश ये करना, आपको यहाँ पर जो है ग्रिड व्यू रखना है, ठीक है। अगर आपका सारा पेपर हो जाए, जब आप पूरे 150 क्वेश्चन ATTEMPT कर लोगे, जैसे मान के चलो एक चीज मैं आपको और बता दूं, जैसे मान लो ईवीएस में आपका मैथमेटिक्स में से ये क्वेश्चन है, आप ये चाहते हो कि आपको ये क्वेश्चन हिंदी में समझ में नहीं आ रहा है और आपको इंग्लिश में करना है, तो आप यहाँ पे देखो ऊपर दिख रहा है आपको, यहाँ पे बिल्कुल ऊपर देखिए एंटर फुल स्क्रीन के बराबर में आ और ए दिख रहा हो, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, इंग्लिश और हिंदी का। तो यहाँ पर इंग्लिश चूज कर लो, तो ये क्वेश्चन जो है आपका किसमें आ जाएगा, इंग्लिश में आ जाएगा। देखो इंग्लिश में आ गया, ठीक है। अगर आपको हिंदी में करना है फिर इस पर क्लिक कर दो और हिंदी पे आ जाओ, तो ये आपका हिंदी में आ गया। तो इस तरीके से सारे क्वेश्चन आपको ATTEMPT करने हैं, ठीक है। और जब आपका पूरे क्वेश्चन ATTEMPT हो जाएं तो आपको यहाँ पर जब आप डेढ़ सौ क्वेश्चन ATTEMPT कर लोगे तो लास्ट में आपको यहाँ पर दिखेगा सबमिट टेस्ट का बटन। और अगर आप सबमिट नहीं भी कर पा रहे हैं तो यहाँ पर आपको देख रहे हो, यहाँ पर साइड में टाइम लेफ्ट दिख रहा है, दो घंटे चौदह मिनट अट्ठाईस सेकंड। ये टाइम ना अपने आप कम होता जाएगा जब आपका पेपर हो जाएगा। ऐसे मान लो आप सबमिट नहीं भी कर पाए तो ये सिस्टम आपके इस पेपर को खुद ही सबमिट कर देगा, अपने आप सबमिट कर देता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी हो, इस ONLINE EXAM से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं लाइव आऊँ तो आप मुझे एक बार टाइम दे दीजिए कि आप सर जो है ये मान के चलिए दोपहर के तीन बजे से लेकर के शाम तीन बजे के बाद का कोई भी टाइम डिसाइड कर लो, मैं एक पोल क्रिएट कर दूंगा, ठीक है। उस पोल में मैक्सिमम लोग पार्टिसिपेट करें, कम से कम इस पोल में टू हंड्रेड से अबव लोगों का पार्टिसिपेशन होना चाहिए, तभी मैं लाइव आऊँगा, अदरवाइज नहीं आऊँगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पर आप अगर सबमिट भी करना चाह रहे हैं तो सबमिट करके दिखा दो, सबमिट टेस्ट कर दो। यहाँ पे सबमिट टेस्ट करोगे तो यहाँ पे बता देगा आपको कि आपने एक सौ छत्तीस अनअटेम्प्ट किए हैं और दो क्वेश्चन आपके मार्क्ड फॉर रिव्यू हैं। कहने का मतलब यह है, तो यहाँ पे सेक्शन नेम दिख रहा है, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने दिख रहे हैं, वन फिफ्टी दिख रहे हैं, आंसर कितने किए हैं छह, not answer आठ, मार्क्ड फॉर रिव्यू दो और नॉट वेस्टेड एक सौ छत्तीस। कहने का मतलब यह है कि आपके एक सौ छत्तीस क्वेश्चन आपने नहीं किए, यहाँ पे सारी चीजें दिख जाएंगी। देखो सीडीपी में आपने कितने ATTEMPT आंसर किए हैं, पांच आंसर किए हैं। मैथ में कितने आंसर किए हैं, एक आंसर किया है। और एनवायरमेंटल स्टडीज में आपने जो है एक भी आंसर नहीं किया, यानी उनतीस जो है नॉट वेस्टेड है। हिंदी में आपने एक भी आंसर नहीं किया है। तो इस तरीके से सारी चीजें आपको यहाँ पर दिख जाएंगी जब आप टेस्ट को सबमिट करोगे, ठीक है। यहाँ पे आपको सारी चीजें यहाँ पर दिख जाएंगी जब आप टेस्ट को सबमिट करोगे, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पर आप एक बार चेक कर लेना सबमिट करने से पहले। देखो सबमिट करने से जब आप अपने आप सबमिट करोगे तो आपको ये फायदा होगा कि आप चेक कर सकते हो पहले कि आपने कितने ATTEMPT किए हैं या कितने आपने छोड़ दिए हैं। तो आपको कोशिश ये करनी है कि सारे ATTEMPT करने, क्योंकि निगेटिव मार्किंग है नहीं तो ATTEMPT तो आपको सारे करने पड़ेंगे, वही ज़्यादा बेटर है। तो सबमिट टेस्ट कर दोगे, यहाँ पे सबमिट टेस्ट कर दिया तो इस तरीके से आपका ये आपका टेस्ट अब क्या हो गया, सबमिट हो गया, ठीक है, सबमिट हो गया। तो यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि टेस्ट सबमिट होने के बाद में तो वहाँ पे आपकी विंडोज ऐसी बन के नहीं आएगी जैसा मेरा यहाँ बन के आ रहा है, वहाँ पर लिख के आ जाएगा आपका you have submitted your test या योर एग्ज़ाम, ठीक है। तो इस तरीके से वहाँ पर बस आपको सबमिट पे क्लिक करना है और आपको बस वहाँ बैठे रहना है जब तक कि वो बाहर निकलने के लिए ना कहें, ठीक है। और इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो आपको अगर आप टेस्ट सीरीज़ लेनी है तो आप बायजूस की टेस्ट सीरीज़ ले लो, बायजूस की टेस्ट सीरीज़ अच्छी है। अगर आपको टेस्ट सीरीज़ परचेज करनी है तो यहाँ पे अनलॉक ऑल एग्जाम में जाना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिखेगा, देखो यहाँ पर आपको आ, ये वाला आप ले सकते हो, थ्री प्लस वन मंथ वाला, ये थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ में आपको मिल जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व मंथ से कोई फ़ायदा नहीं है। और वैसे तो आपको ये टेस्ट सीरीज पहले ले लेनी चाहिए थी, अगर आपने नहीं भी ली है तो इसको लेकर के आप प्रैक्टिस कर सकते हो और प्रैक्टिस से नो डाउट आपको बहुत फायदा मिलेगा, ठीक है। आपको ये एक्सपीरियंस हो जाएगा कि आप जब डेस्कटॉप पे बैठते हो तो आपको कैसा लगता है, कैसा फील होता है और क्वेश्चंस को आप लोग को कैसे हैंडल करना है, कैसे ATTEMPT करना है। तो और आपकी दूसरी चीज़ ये है कि आपकी तैयारी कितनी है, कहाँ तक है, कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, आपको कहाँ इंप्रूवमेंट अपने आप में करना है, किस सेक्शन में आपको ज़्यादा ध्यान देना है, वो सारी चीज़ें इससे पता पड़ जाएंगी, ठीक है। तो ये आप ले सकते हो, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है। मात्र तीन सौ पैंसठ रुपये का है, आप परचेज कर लो और मैक्सिमम मॉक टेस्ट दो, जितने मॉक टेस्ट दोगे आपको उतना ही फायदा होगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और सपोर्ट करिए मुझे, जिससे कि मुझे और मोटिवेशन मिले और भी इस तरीके की वीडियो बनाने का। Thank you, have a nice day.